अ्लाहुकोषॉ अद्यूंद। अल्लाहुम्स अलैकोष। चेक करना, उसके आ रहा रहा है वेस्पूक चेक चेक। तो दो मिनट के बाद ही डिस्कनेक्ट हो गया तो इसलिए कल नेक्ट पे दर्स जा नहीं सका अब वो कुछ लोगों ने कहा ते लिए वो कल का दर्स ज़रा दुबारा करवा दे है अब उसमें यह है कि वो तो था दो गंटेगा तक्रीम रखनी देखते हैं क्या करना है करते हैं इसको अल्ला है शुरह बखरा आएक नमबर एक सो दो वत्तबाओ मा ततल श्यवदीन ओ अला मलकिस सुलिमान वमा कफर सुलिमान वलकिन श्यवदीन कफर यॉल्मून अन्नास सिहरा वमा उंजला अल्ल्मलकैन फिबाब लाहारूत वमारूत तो जिसना कल बताया था कि इसके अंदर ये साइट के अंदर कई सब्जेक्स कलियर होते हैं एक तो कि वो क्या चीज थी जिसके पीछे वह बढ़ गए नमबर दो ये क्यों फर्माया गया कि सुलिमान ने कुफर नहीं किया और शेहतीन ने किया तीसरी बात ये है कि सहर केंदर सहर और चौती बात ये है कि जादू का नादिल होना दो फरिष्टों हारूत और मारूत पर और वो दोनों किसी को सिखाते नहीं थे यहां तक कि उसको ये नह बता दें कि आम मसल में अल्ला की तरफ से अजमाईश हैं और तुम लोग कुफर ना थो और ये कि जो सीखते थे वो उन से हारूत और मारूत थे उसमें टॉप लाइन जो था वो ये था कि मिया और दीवी में तपरका गलवादे था में अल्ला स्ब्हाईमब थाला का फर्माना है कि वो माहूं बदारीना वही मिन अहदि इल्ला वैजिनिल्ला कि वो अल्ला की हुकम के बगयर किसी को नुकसान नहीं हो जाएं मतलब ये आख कि कोई जादू करता भी है जब तक Allah subhanahu wa ta'ala का हुकम ना हो तब तक उसमें तासीर नहीं होती और कल बियान किया था कि उसकी वजवात क्या होती है कि Allah subhanahu wa ta'ala ये हुकम दे दे कि इस बंदे पे तासीर जादू की हो जाए उसके किए फैक्टर होती है उसमें फैक्टर जो है वो जिस पे जादू किया गया है उसका अल्ला की तरफ से मूँ मुड़े रखना भी है जब अल्ला की तरफ से मूँ मुड़ेगा तो अल्ला का रुख भी मुड़ेगा तो जब तो जी बात ये है कि हो सकता है कि अल्ला की तरफ से मूँ मुड़ेगा तरफ से मूँ मुड़े तरफ से मूँ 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 म का मामला था, कि आहापे जब जादू किया गया, तो उसमें जो तासीर आई, वो अल्लाही के हुक्म से आई, मगर उसकी वज़वाद क्या थी? उसकी वज़ा ये थी, कि उम्मत मुहमदी निये ये एक मिसाल बन जाए, कि जादू मौजूद है, और उस के जरीए, उस तकलीफ के जरीए, अल्लाह सुहानों तालाह ने, नभी करीम निये जरीए, इस उम्मत को जादू का तोड़ भी अता किया। तो उसमें रीजन ये थी, उसमें और कोई रीजन नी थी, तो ये कोई भी वज़ा हो सकती है, मगर जब भी तासीर इसमें होगी, तो उसके पीछे नमबर वन, अल्लाह का हुकम होगा, और नमबर टू, कोई ना कुछ उसकी वज़ा जरूर होगी। वो यतालमून मा यदुर्रूहुम वला यन्फाहुम। वो ऐसी चीज सिखते पे, कि जो ना उनको फाइदा दे सकती है, और ना यह जरूर दे सकती है। जिसकी वज़ा से उनका दुनिया ये आखरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। आखरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। ये अपनी जानों का कितना बुरा इन्होंने सौदा किया अफसोस और क्या ही अच्छा हो था अगर ये जानों कोई है। ये हम इसके पहले से की तरफ आजें। ये इसके बारे में जैसे कल भी बताया था, मैं इसलिए कह रहा हूं कल बताया था, कहता है कि तुम लोगों को याद आए कि कल क्या बताया था। कि इस चीज के कई वर्जन है। और मुफिलिस तफासीर में इसकी मुफिलिस निरेशन दी गई है। उनको अगर जवाब समख करने तो वह यह है कि यहूदी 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 पिछे पड़ लेकि इसके जो शयातीन पड़ते हैं। मुल्क सुलिमान में नभी अपना अधर सुलिमान लिए सलाम के एधे हकूमत तो शयातीन ने उसको लिगलाइस करने का जो तरीका इसके इसके बारे में कई वर्जन है। एक वर्जन ये है कि जब ये अधर सुलिमान लिए सलाम का दौर था तो उसमें जादू यहूदियों न सीखना शुरू किया हुआ था। और जो जिसना सही बुखारी किताब तोहीद में जोदी श्रीफ कोट काफित मकामाते की गई कि ये शेतान जहें ये फरिष्टों की बाते सुन लगता और फिर आमिल के कान में जाकर मुर्ख की आवाद में बियान कर देता। वो आमिल उस बात में सौ जूट मिलाकर आगे बियान कर देता। बन्यादी चीज़ चूंके वो सही होती है फरिष्टों की आवाद सुनी लिए उसमें तो वो अकीकत पर बबनी होती है। तो आने वाला जो है अमिल के पास वो ये समझता है कि बाबा बड़ा पहुंचा हुआ। तो जब ये मामला चला तो अधर सुलिमान लिए इसलाम के दोर में कॉंसेट ये प्रिवेल कर गया। कि माद अल्ला अस्तवाला जिनात तो गाइब का इलमाते ले। तो अधर सुलिमान लिए सलाम ने वो जितनी किताबें ये लोग पढ़ा करते थे वो सारी की सारी जब्स कर ली। और उनको अपनी कुर्सी के नीचे दफन कर दिया। और एलान किया कि अगर किसी ने ये कहा कि जिनात को गाइब का इलमासिल है तो मैं उसकी गर्दम उड़ा दूए। अधर सुलिमान लिए सलाम के वसाल के बाद शेतान ने लोगों को गाइड किया कि मैं तुम्हें बताता हूं कि ये हुकूमत कैसे चलाया करते थे। इनका हवा पे जानवरों पे और जन्नात पे और शेयातीन पे कंट्रोल किस चीज़ की वज़ा से था। तो उसने उस मकाम की नहिशान दही की कि कुर्सी के नीचे से खुदाई करो। वो खुदाई की गई और वहां से वह जो किताबें निकनी जो जब्सुदा किताबें थी। तो उसके बारे मुसरे का कि ये है वो इल्म जिसकी वज़ा से सुलिमान अलेहिसलाम जो है वो खुमत किया करते हैं। वो सारा जादू था। वो जब जादू की किताबें निकनी तो वो मुद्धा पड़ गया। ये ऐसे ही है जैसे किसी गाड़ी में यरुन को रख दे। और उसकी गाड़ी से निकला उसे पता भी नहों और उसे वो कदमा बन जा यरुन का। तो वो नीचे से जो किताबें निकली तो लोगों ने यकीन कर लिया। ये अधित सुलेमार ओल्ह साथलमार जादू से काम लिया करते हैं। तो नभी करीम जैनले दूर तक ये अधित सुल्मार ओल्हिस्तलम यहूदीयों के हाँ जादूगारी के लाद से इसलिए ये Allah सुभाना ने ये फर्माया कि सुलिमान ने कुफर नहीं लेकिन और लेकिन कुफर किसमें किया श्यातिन अब यहां ये बात वाज़ होगी कि ये जो सहर है ये Allah सुभाना टाला के हाँ इसको कुफर का दर्जाएं और ये नभी की तालीम में कभी नहीं है ठीक होगी बात दूसरा वर्जन ये है कि अधर सुलिमान अले इसलाम एक अंगूठी पैना करते थे और वो अंगूठी जब आप टॉयरेट जाते थे तो वो अपनी बीवी को दे जाते थे वापिस आकर ले लिया करते थे तो एक दफ़ा वो जब हम उठी देकर गए तो शेतान ने रूफदारा और उनकी बीवी से आके हम उठी ले लिया जब अधर सुलिमान अले इसलाम ने मुठी मागई यह उन्होंने का कि तू तू सुलिमान अहीं नहीं है तो वो जो ले गया था पहले अगूती अगूती गई वो पहन ली शेतान ने तब जब शेतान ने वो गूती पहनी तो जितने भी जिनात और शेयतीन और इंसान थे वो शेतान की तरफ उनका रुख हो गया तो इनकी हुकूमत चली गी तफसीर जैलानी के मताबिक जो अगूस आदम रजी अगूती तफसीर है लिखी हुई उसके मताबिक ये हुकूमत चालिस दिन के लिए गई थी तो अल्ला सुभानों ताला ने चालिस दिन बाल अकूमत फिर रता फर्मा दी लेकिन उस चालिस दिन के अंदर शेयतीन ने जादू की किताबें लिख कर आपकी कुर्सी के नीचे दफन कर दी और फिर वो युँआ जो भी पहले बता है तीसरा वर्जन ये है कि वो जो थे उनके वजीर आसिव बिन बरतिया है वो अधर सुलिमान अलिएसलाम के मलफूजात को तहरीर करते रहते थे और उनका जो बॉक्स था उन्होंने अधर सुलिमान अलिएसलाम की कुर्सी के नीचे रखा हुआ वो लिखते थे और वही रख लिखते थे जब अधर सुलिमान अलेशलाम का वसाल मुबारिक हो गया तो शयातीन ने वहां से वो किताबे निकाल कर और उसमें हर दूसरी सतर के बाद जादू के कलमात उसमें आड़ कर दिये और लोगों को दिखा दिया कि यह है वो इल्म जिसे यह खुमत किया कर दो चौथा वर्देर इसका यह है कि शेतान ने उसको मालूम तो था कि यह किताबें जब जबत होगी हैं सारी और कहां रखी हुई है अब अधर सुलिमान अलेशलाम की जिन्दगी में वो कुछ से करीब नहीं जा सकता था क्यों पर कोई शेतान जब करीब जाता था वो जल जाता था तो उसने यह फिर भी यह एक्यात की कि वो दूर खड़ा हो गया उसका वो जगा इसको खोट कि तुम निकालो अगर ना कुछ निकला है मेरी गर्दरों राद लोगों ने निकाली वो किताबें निकला ही और फिर वो सारा कुछ वही हुआ यह उसका चौता वर्जन है पांच्वा वर्जन यह है कि शेयतीन ने इंतजार किया आपके विसाल का और उसके बाद वहां से किताबें निकाल कर वोई जो जबस्चुदा किताबे थी उसके सरे वर्जन पेज पर आसित बिन बर्फिया का नाम लिख लिए कि यासिब इन बर्फिया की लिखी हुई है जब कि लिखी हुई हुई वो शेयती है तो इन पांचों रवायात को अगर आप ले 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 तो उसमें चीज एक ही निकलती है चाहे पहले रखाओ बाद में रखाओ कुछ भी हो कि इल्जाम तोप दिया गया अधिस सुलिमान अले इसलाम के सर पर कि माद अल्ला अप जादू गड़ते हैं ठीक फिर अल्ला ने फर्माया वामा कफरा सुलिमान ठीक हो की बात बाद वलाकिन शेयतीन कफर यॉल्मून अन्नास सिहर और फर्माया कि लिकिन कुफर जो करते थे वो शेयतीन करते थे और वो लोगों को जादू सिखाया करते शेयतीन ठीक है कितना इसला हो गया कल वाला कवर हो गया अज़ी चालो करक है करका एक पार तो कवर हो गया तो होगे शुक्र रहे करवाला सुना लिए आज समझा भी है नहीं नहीं मैं तो एक हिसा उसका कवर होगी है तो वो तो मैंने रुवायत बार रुवायत किया था ना तो अब हो गया किया कि पांच रुवायतों को कठा कर दी मकसद तो समझ नहीं है अब यहां एक शहर इसमें आगे जिक्र हुआ हारूत और मारूत फरिष्टों का नाम और बाबल जया वो जगा का नाम तो वो एक तो यहुदी पढ़ गे पीछे जो शयातीन पढ़ा करते थे उसके पीछे पढ़ गे और दूसरा वो पीछे पढ़ गे वमा उन्जिरा अलल मलकैने बे बाबिला आरूत अवा आरूत और दूसरा उसके पीछे पढ़ गे जो के हारूत और मारूत जो बाबल में रहते थे बाबल शहर में रहते थे उस उन पे जो नाजिल हुआ तो बाबल शहर की थोड़ी सी हिस्ट्री ये है कि ये इराक में था ये मैसिपोर्टीमिया इराक का नाम था और ये सल्तनत बाबल और कलदानी सल्तनत के दारूर कुमत था ये बगदार से 55 मील और किलोमेटर से 75 किलोमेटर जनूब में द्रिया-फराद के किनारे पर आबाबसा और बहुत पराना ये कदीम तरीन शहरों में से ये शहर है ये चार अजार कबल मसी की तहड़ों में इसका तथक्रा है 175 कबल मसी में बाबिलूनिया के बाश्या हमुराबी ने इसे अपना दारूर कुमत बनाया और 689 कबल मसी में ये नसर बफ्त दौम ने इसको दुबारा तामीद किराया और अपनी बीवी के लिए इसमें हैंगिंग गार्डन्स बनवाएं मौलक बागा था पांच लाग की अबादी थी इस शेहर की और 549 में इरानियों ने इस पर कबजा कर लिया बाश्या सायरस था और 275 कबल मसी में ये केलेंडर नीचे आता है कबल मसी है न तो जैसे जैसे दूर का होगा वो बड़ा साइज होगा उसका और जो अज़ती साल आप दोर के करीब आता जाएगा तो कलेंडर जो है वो डिसेंट होना शुरू हो जाएगा नीचे आना शुरू हो जाएगा तो 275 कबल मसी में इसका जवार शुरू हुआ ये इसकी तस्वीर है जो इसकी खंडरात आज भी पाहिए अराक में तेही गयता है जाएगा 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 इसमें दो वर्जन है इसके के इसका नाम बावल क्यूं है एक वर्जन ये है कि अज़तादम अले इस थे तो काबीन ने जब आवीन को कतल किया तो ये जब आदम अले इसलाम नाराद वुए तो ये पाड़ों पर काबील पाड़ों पर चड़त चड़ गिंगे और उसके बास जबust बड़ी काबील की वहां पाड़ों पर तो यह लोग पाड़ों से उतर कर नीचे फूरेज़ी और फसाद किया करते थे दाका जनी और ये सारा कुछ तो फिर हदरत इसम अधर इद्रीस अलिएसलाम ने अल्ला से दुआ की कि इनको कोई दूसरा शेहर दे दिये जाए जिसमें इसी तरह दरिया वगयरा हूँ तो फिर काबील की उलाद को मिसर की तरफ जाने का उकब हुआ और वहां पे फिर वो दरिया वगयरा हाथ चीज अवैलिबल थी तो उन्हों ने इसका नाम बाबिलियून रखा जो मिसर में था उसका मतलब है अच्छी फुरकत अच्छी जुदाई और ये जो इदर वाला इला बाबिलोन के बारे में ये बाबल के बारे में अरतली करमला वजों की रुआत है कि मुझे नभी पाक ने बाबल में नमाज पढ़ने से मना फरमाया है क्योंके इस जगा पे लानत बेगी रही है ये मलून है तो उन्हों ने नमाज नहीं पढ़ी थी असर का टाइम था बाबल को फिर आपने उसको कहा कि अब अकामत परो तब आपने असर की नमाज अदार की इसकी एक और जो रुआत है वो ये है कि ये अल्ला सुभानों ताला के हुकम से यद्ध अनस बिन मालक रज़त तरह से रुआत है कि अल्ला ताला के हुकम से मखलूब को बाबल की तरफ जमा किया गया और चारों करफ से हवाबे दी गई शर्की गर्भी अबली तिबली और बहर और जब वो जमा होगे तो निदा आई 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 जिसके राइट साइट पे मखरिब है और लेफ साइट पे मश्रिक है और जिसका मूँ कावा की परफ है उसके लिए एहल आसमान का सलाम तो वो यारब बिन पहतान एक शक्ता तो उन्हें का कि मैं हूँ और वो अर्बी नसल थे उन्होंने अर्बी में बात की अब वो जो आवाज देने वाला था इसी तरह कहता रहा कि जिसके लिए पास ये है ये है उसके लिए ये ये है तो हर को उखता था अपनी जबान में बोलता था तो एक रवायत के मताबिक असी जबाने एक वक्त में बोली जा रही है थी और एक रवायत के मताबिक बहतर जबाने एक वक्त में बोली जा रही है समझ किसी को नहीं आरी वो जब सारा कुछ मिक्स हो गया तो उसको कहा गया तबल बुल ये वर्ड है तबल बुल which means मुक्तलिफ होना बहात इसक का नाम बड़ा बाबल और उसी वो जब ये तबलबल होरा था वहाँ पे तो उसी वक्त ये खैर और शर के मलाइका हया और इमान के मलाइका सहत और शिकार के मलाइका विना के मलाइका यानी अमीरी के मालदारी के श्रिफ के मलाइका, मरवथ के मलाइका, जहालत के मलाइका, और शिद्द के मलाइका जमीन तर उत्त के एंप रहूँ तक वो ह्यराब पहूंच गे फिर उन्रोंने कहा कि अब फैल जाना चाहिए, जुदा एगा उत्सेइए तो इमान के फ्रिष्टे ने कहा कि मैं मक्ता और मधीना में रऊंगा तो हिया का फ्रिष्टा कहने लगए मैं भी तेरे साथ करूँगा आम ध्या फ्रिष्टे ने कहाँ ने ऐ भी होगे और भी हात में सेहथ और शिफा के तो बचिँग quelques-ाथ-ाथ-बॉगए अवादान के वाद मोटके है जहाद को अचान को अच्छ को मुष्म्मध को अच्छ को अो है प्यूहर डुसमार प्यूह दो पर रिंगा, पर्जार आए, ब स्थानी हो आए हर तो, पर आए हर मुझाए हर अवान। हर दो हर दो, आए हर दो हर दो, आए हर दो, आए हर हाला, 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 हाला कि रा कि दो लाइ रा इन लाइ लगद्म तो ईमान और हया मक्क और मुदीना में एकठे होगे शिफा और सहत दियात में तो जफा यानी सखती जो है उसके फरिष्टे ने का कि मैं मगरिब में रहूंगा तो जहालत के फरिष्टे ने का कि मैं तेरे साथ रहूंगा तो अब सक्ती और जहालत जो है वो मगरिब में वेस्ट में चली गई तलवार के फरिष्टे ने का मैं शाम में रहूंगा शिद्व तंगी के फरिश्टे ने का हमें तरह साथ रहूँँगा अब जंग और शिद्व तंगी जो है वो शाम वाली साइब पर चली गी और गृना यानी मालदारी के फरिश्टे ने का कि मैं यहीं कियां करूंगा यानि राक में तो मरववत और शर्फ के फरिष्टों ने कहा कि हम तेरे साथ रेगी अब गिना यानी मालदारी मरववत और शर्फ ये एराक में इकठी होगी तो ये इसकी सोरी सी बैगराउंड अब आयाते हैं अगे इसमें जिकर है हारूत और मारूत का इस पे भी एक्तलाव है जो अक्सरियत है वही कहती कि हारूत और मारूत दो फरिष्टे कुछ लोग कहते हैं कि ये फरिष्टे नहीं थे ये दो फरिष्टा सिफ्ट इनसान के ये इतने नेट के इन पे फरिष्टा होने का गुमान होता है तो इस लिए उनको यहां पे मलकैन का आगया इस आयत करीमान तीसरा वर्जन ये है कि ये जो ये दोनो ये ये शयातिन के सरखैल थे बड़े थे ये तीन वर्जन आगया ने के बारे हैं अब इनका जो वाकिया है इसके उपर बहुत इखिलाफ था उस वाकिये के भी काफी वर्जन है और जिस तरह हमने पहले समख किया तो उसको भी हम समख कर ले कि हुआ ये कि बाद रुआयात में है कि अदरत आदम अलिहिसलाम कर जब जमीन पर वेज़ जा गया तब बाद रुआयात में है कि हदरत अदरीश अलिहिसलाम के दौर में फरिष्टों ने लाद से किया और कहा कि या लाद तो इस इबन आदम को बनी आदम को बरदाश्ट कैसे करो कि ये इतना गुना करते है तो अल्ला सुभानों ताला ने फर्माया कि मैं इनको मुटला करता हूँ और फरिष्टों से कहा कि मैं ने तुम्हें आफित दी हुई एस ती एक और रवायत में यह है कि फरिष्टों ने कहा कि ये दुनिया में गुना जादा करते हैं यानि इंसान जो गुना जादा करता है और नेकी कम करता है और फिर भी इनका दरजा जो बलंदोता है ये उन larg अश्रास किया तो दोनों सूर्तों में अगर जो इनके साथ है ना शहवात यानी ख्वाहिशात अगर मैं तुम्हारे साथ लगा दूना तो तुम्हारा भी यह यार होगा तो फुरिष्टों ने गार के यारब ऐसा नहीं हो सकता हम ऐसा नहीं करेंगे तो अपने में से जो दो तुम चाहो उनका इंतखाब कर लो तो उन्हों ने हारूत और मारूत का इंतखाब किया और अल्ला सुछानों ताला ने उनको जमीन पे बेज़ दिया और उनको हुकम दिया कि जमीन पे अदल और इंसाफ के साथ फैसले करो भराम से बचो और इंसाले से चार हुकम थे तो वो यहां पर आके वो उन्होंने कुछ अर्सा को वैसी काम किया एक वर्जन यह है कि अल्ला सुछानों ताला ने इन दोनों फरिष्टों को ख्वाइशात इनके साथ लगा के जिसना इनसान के साथ है इन में भी ख्वाइश का उनसर डालके इनको तब जमीन पे बेजा और यहां आकर यह कुछ अर्सा को ठीक रहे एर एक बाशा की बैटी थी उसका नाम जोहरा था उसको जोहरा इसलिए कहते थे कि जितना जोहरा स्तारे का है हुसन इसलिए उसको जोहरा कहते थे एक वरज़न यह है एक वरज़न यह है कि ने उसका नाम ही जोहरा था और वो अल्ला सुछानों ताला ने अर्माईश के तोर पर इन दोनों के पास क्योंकि ख्वाहिश साथ लेकर रहे थे और इन्होंने कहा कि मारा मतलब पूरा कर था उसने कुछ श्रायत इनके सामने रखी वो श्रायत मुथलिफ रवायात में मुथलिफ है。 एक में हैं कि उसने कहा कि तुम टूरा पूरा करेंगी। उन्हों नी बात मार इस ऐसा है एक्चा आ इसको कतल करदो तब तुम्हारा मतलब पुरा करूंगी उन्होंने का आमकातल नहीं कर से वो फिर चलीगी फिर वापिस आई तो उन्होंने फिर अपना मतलब बियान किया उसने कहा कि ऐसा कर लो चलो ये शराब का प्याला है तुम शराब पीले उन्होंने कहा कि यारे वो पहले दो काम भेना उसस की असका जब नशा चड़ा तो इन्होंने अपना मतलब भी पूरा किया और उसी नशे के आलम में इन्होंने वो बच्चा भी गतल किया और शिर्किया क्लाम भी दोबार से निकल गया जब वो नशा उत्रा तो इनको बदा चला उस्ने कहा उरत नहीं तो दो कामों को तुमने पहले जवाज दी यह था नवा ने नर्षे की आलशतो भी कर ली तो इन 여기 नहों को ने रजूर की आ तो वहाद आए वहाद से जवाब आया का कि अद्स और कता में ये इसादर हाद文 पिर दुनिया में बे लेना ये आहरतarnya है युनम्हुनिया का अद्स कम है तो लेहादा मैं दुनिया में अजाब दे दे तो फिर इनको जमीन और आस्मान के दर्मियान उल्टा लटका दिया गया और ये क्यामत को उल्टे लटके रहे हैं एक वर्जिन ये दूसरे वर्जिन में जो शरायत हैं उसमें शराब भी बैसी है गतल जिसको करना था वो हमसाया था और पहला जो शर्किया था उसकी जगाथा कि उसमें अतना बुथ उसने का मेरे वीम पर चलो नहीं का त पूरा कर दो तो यह मुफिर रॉयात में मुफिर है किसा एक वर्जिन इसका यह है कि उस वरत ने का कि अगर तुम मुझे वो इसम सिखा दो जिसको पढ़के तुम उड़के जाते हो असमान पे क्योंकि यह फरिष्टे दिन में जमीन पे रहते थे और जैसी शाम होती थी तो यह वो इसम आदम पढ़के आश्पर वापिस से ले जाया करते थे उसे का मुझे वो इसम सिखा दो और इन्होंने अपना मतलब पूरा करने के चकर में वो इसम आदम उसे जोहरा को सिखा दिया वो उड़ गई यासमान की तरफ और इन्होंने जब पड़के उड़ना चाहा आसमान की तरफ तो ये उड़ना सके अलाकि इन्होंने वोई इसम आदम पढ़ा तो फिर इनका वो सजा का वोई मामला हुआ कि दुनिया और आखरत में लेनी है फिर उल्टर अटका दिया गर और वो ज़़ना जब आसमान पे पहुँची तो उसके पर काट कर क्योंकि वो इसम आदम के बाद पर निकला है तो उसके पर काट कर उसे मस करके ज़़ना सेयारा सतारा जो है वो ज़़ना दिया गे ये रवायात है अच्छा इसमें एक और रवायत ये है कि जब ये हो गया सारा कुछ तो अधरीस अले अल्ला से ये दुआ की कि इन्ठी सजा में कुछ कमी कर दी जाए अल्ला अल्ला ने ले खर, तो पिर वोई ज़़ना है इनको बाबल में बाबल शेहर में एक पुवे में इनको उल्टा गटा दिया जिवाद जिजीरों से बंदे हुएं, इल्टे लटकें थिवादाइराँ अब वो जो अजाद की सूरत है उसके बाल में हदर्स मुजाहिद रहमत अले फर्माते हैं कि वो कुवे को पहले आग से बहरा गया और फिर इनको लटा लटका है जो अजाद शेय खाफंदी करते हैं वो करते हैं कि उसमें एक मौम जो है उसको प्रखा गिया गया जिसकी बद्गू से फरिष्टे बहुत बागते हैं धापसंद करते हैं तो वो मौम पहरे उस कुवें भरी गई और उसके बाद उसको इनको लटा लटकाया गया एक अजाद की सूर्फ जो और तीसरी बियान की रहती है वो यह है कि उसमें नीचे पानी है वोए में और पानी के और इनके दर्मियान इनकी मूँ के दर्मियान एक फुट का फासला है तो इनको प्यास का अजाद दिया गया है तो यह मुख्री विसमें रुवायात है कि सारी रूल बियान में दर जाए है रुवायात है अब इस पे एक्षिलाव है मा समझ में आगी समप हो गया कि नहीं हो गया मुझे बताता है को चीज रहा लगी हो कि मैं अब लकड़ा दिया है जियाद नहीं रखता अब उसमें एक चीज यह थी कि ये रुवायत है फटीब बगदादी ने अपनी सारीफ में इबन जरीद ने नाफिर एमसला से रुवायत की कि ये इबन अमर रजिलतालों की रुवायत उन्होंने यह फर्माया कि मुझे उन्होंने कहा है नाफिक ओ कि ये जो स्वह स्तारा है पूछा दो दफ़ादे क्लू quietly और पोँचा और कहा ओंगे हैं striking कि इसको इसको खुशाम देंदना हो तो आफे कहते हैं कि जो में और में परिस्तों करें कर स्हूंसुनीर में भाउत रहा है सिरी हाई तो सब्सुने कर एनदीर ने माँत कर लगते हैं ब जो में ने दो प detto हूए मुझेड करते हैं हम वोते हम पर इना फिर्माहिना करतें, अपने मेंसे दो खुर्ष्टे चुन लो, और फूर्फ चुन लो, वो हारूत और महरूत है, ये वाकिया उसारा, इसमे आजम वाला वाकिया, ये अधरत इन अम्र रजी तोवायत में, कि मुस्मिन राहमद में भी है, इमाम हमद बिनंबल के उसमें लिया और सारी जगर दो वाकियात इसमें ऐसे हैं जिसमें एक वरत और एक मर्द मिलते हैं जो ये बियान करते हैं कि वो हारूत और मारूत से उस पूए में मिले पहला वाकिया अज़ताइशा सदीगा दिलतरानो अना के रुएत से उनकी सुनन में दरिश की है वाकिया ये है कि ये एक दूंतल जिंदल के रहने वालों मेंसे एक वरत आई है अज़ताइशा सदी का रदीशारानों के पास लेकिन जब वो आई तो नभी करीम से रहे साल आ चुके थे तो उसने आके ये कहा कि मैं आई थी जादू के मतालब पूछ कि पूछा क्या उख का और बज़ा ये है कि मेरा खामेंद शेता गाईब हो गया ता तो मुझे एक गूडिया मिली तो उसने आके अगर तो कहें तो मैं तेरे खामेंद को तेरे पास ले आउंगी उसका किस तरह किस तरह मैं तुझे जाहन लेकर चलू में साझ चलना नगी दो काले कुत्रे आये रात को एक में वो बैठ गी बुड़ी है एक में बैठ गी और फिर हम जो है वो बाबल पहुंच गए तो मैंने दो आदमी देखे जो उल्टे लटके हुए थे वो अरत के अंदर गी तो उनों ने का कि तुम आई किसली है का दी मैंने का कि तुम जादू यह कि उन्हें का अच्छा बैठी गया वो जो सामने संदूर है ना उसमें जाकर पिशाप करा यह और दो दफ़ा उस तरफ गई और दोनों दफ़ा नहीं कर सकी तो इसने आकिकात उनों ने का कि इसका मतलब है कि तेरा इमान अभी बाकी है तीसी दफ़ा उस औरत ने वहां उस पूँने में पिशाप कर दिया और जब वौ आई तो उन्हें पूछा तो उन्हें उसने कहा किया कर दिया ईंबह सकराए कोई एक कर डिये है कुछ हुआ मैरें अन्दर से गुनसोहार निकला जिसके चेरे पे लोह होग था और मेरे देख्ती देखते आस्मान की तरफ प जब तुने ये जादू का काम किया तो तेरा इमान जावो रुखसत हो गया तो वो नभी पाक स्वेशले से पास आई थी अपनी तोसे से का मैं उधर जाती हूँ उन से पूछती हूँ कि इसका क्या हाल है तो वो आगे ही तो आप रसाल आ चुके थे तो सहाबा ते पूछा सहाबा खामोश रे कि इसका क्या हाल गा तो अबास रुखस्वार नहीं के साथ की दो कुछ और से सहाबा उन्हों ने तर ये का कर तो अबास तस्वार कर आंदा ये काम न कर और अगर तेरे माबाब होते तो तेरे लिए कफायश करते यानि उनकी तो फिद्बर करती और वो तेरा कुफारा बंदा जिसके ही मसले एक और जो दूसरा है वो यहारून बिन रबाब रह्मतुला ले सर्वायत है कि अब्दुल मलक बिन मर्वान जो हाकिम साइब मका मदीना में है तो मैं महा मिलने गया तो एक कि अब्दुल मलक बिन मार काफी सब्सक्राइब को लिए वहां पर यह पूर्ण जो हारूत और मारूत से बिला उब उस बंदे ने जो हारूत और मारूत से मिला उसे वाकिया अपना बयान किया कि जब मैं चोटा ता मेरा बाब बाब पर गया तो मैं अपनी मार से जो कुछ मांगता था वह जेज़ती भी और जलुत से सद्वादा देती थी मैं उसको उड़ाता फिरता था और जाया बहुत करता था जब मुझे बढ़ा हुआ तो मुझे और शाही मैंने बहां पूछा, यह तू मुले इतना सारा बिती कहा से लाके? उसने का तू अपने मज़े कर तुरिक है? कहना मेरे इसरार पर उसने बताया क्या हो कमरे में लेगी, वो माल और दॉलत से बढ़ा हुआ था, वो कमरा सारा. कहना मैंने पूछा, मासरी कहा से आया? उसने का तेरा बाप जादूगर था, उससे जादू के जोर बें यह सारा कमाया था. कहना मैंने मागो कहा कि मैंने जादू सीचना, उसने मना किया, नहीं मना हुआ, फिर उसने का अच्छा उसक दोस्त फलानी जिगा पर रहता है, महां चला जा, वो अपने बाप के दोस्त के पास गिया, उसके बाप के दोस्त के उसे बड़ा मना किया, कि यह काम ना किया, वो नहीं चला, उसने का अच्छा पर ठीक है, फलाने वक्त आ जाना, मैं तुझे एक जगा ले जाँगा, तो वो उसको एक सुरंग में ले गया, और वो कहते हैं कि मुझे नहीं पता लगा कि मैं तीन सु सुरी जा के जो एनए जो मैंने देखा, तो मैंने पढ़ा किया, ला इलहा इल्ला, और उनके जो हैथ बियान की है, वो यह थी कि उनकी आँखेड ढाल की मानन सी, और उनके सर के बारे में कुछ दिकर गया, तो रुझे चाना लगा, नके दो पर थे, तो किया रहने नहीं तुझे की बेखा तो मैंने का ला आला आला इला तो ये सुनकर अपने परों को वो वो सफ़ांती के साथ माँ सुनने लगे और कुछ देर तक चिलाने के लाने के बाद चुक्तव हुआ तक हाम कहने přिंछा कि ये क्या हुआ कहनलिगे कि जब से हम आच से निकले हैं वो फिरिस्टे कहने लगे जब से हम आच से निकले हैं भूँने पहली दफाःал supplier रहा नाम सुन आ उसके वो पड़़ाई उसके बाद वो उन्होंने पूछा के उन कौन सी उमत से है उसे बताया कि मैं उमत मुहमदी तो हो पुशिशना गया, हमकी बस्त हो गई है बस्त हो गई है, हो ताजी हो गई है उन्हें पहर सुवाल किया कि क्या वो लोग जो मुसलिमानें वो एकष़ से पीसे चल रहे हैं यह तक फरका पड़ गया तो उन्हें गाए कि जी वो एक ही शक्स पे हैं तो उसको अदर अफसोस लोगा फिर उन्होंने कहा कि अच्छा लोगों के अपसे तालुपात कैसे हैं इसने जवाब दिया कि जी बड़े बुरे हैं तो वो खुश हो गए इसलिए उन्हें जो बात पुशी हो यह कि यह क्या बहिरा तो इस्राइल में वहां तक इमार्टें पहुंच गही हैं बलंदे मार्टें तो उसने का कि नहीं तो उन्हें अफसोस हुआ है कि जब वो बेस्ट हो गई है तो उसकोन हुआ एक ही शक्त के जबा थे तो उसके हम क्यामत की निशानियों में से यह है कि लोग एक चक्त के पीशे नहीं चलेंगे बढ़के तो फरका बढ़ जाएगा और लोग मुख्री लोगों के पीशे चलना शूर कर दें तो यह सुनकर हमें तक्लीव हुई कि इसका मतलब क्यामत करीब नहीं है और तीसरी बात जो है व कैसा पुचह किने नहीं करें इस्ता मतल से जान से कई हुए तो आज यह का मने का मतलीव है कि मुझे हैं कि क्यामत के इसकते होगा हैं क्यूंकि ये काम खुश्बक्ति का है ना सोना जो है काम खुश्बक्ति है हमें सोने के लावा काम कोई नहीं है तीक है ये था यहां तक कल का यहां तक चीव हो गई ना मैंना खुश्बक्ति काम काम की चीज़े थी ती बाग भी दो मैं दुरुश्बक्ति की मासर रहत हूं तो एन्यूए यह अगेसने में बुशारा हो जाएगा अब आभी जोहरा यह जोहरा जबी नहीं है यह जोहरा है तफ्सीर इबन कसीर में जबदाज यह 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 है कि इस उरत का नाम अरवी में जोहरा था नप्सी यह नप्सी डूनड़ा फिर के नप्सी आया क्या है यह राव में कहीं मजवियों की और वो जो खाना बदोचते उनकी जबान की नप्सी जबान में इसका नाम बेदख्त है बेदख्त है और फार्फी में नामता नाईब और एक किसी जगा पे इसका नाम अनाहलिया भी है वो ही मैंने देखा कहीं किसी जगा वा रखी ने तफसीर जब मसूर में ये एक रवायत और ये बड़ी काम की रवायत इमाम जबेर बिल्डिकार में अलमुफियात में अलमुफियात में इबन मर्दूया और डैलमी ने अजब तरी जब रवायत किया है कि नवी कि झींस से मस्क शुदा चीजों के बारे में पूछा गया मस्क कि अल्दा ने जो मस्क ती है आप सल्वरसलम ने फरमाया कि वो तेरा चीज़े है थर्टीन यह अब में आदस आज का शुरू हो गया कल का मुखमर हो गया आज का शुरू है तेरा चीज़े है तेरा चीज़े है कौन कोंसा है हाथी रीच फंदीर बंदर बाम मच्री गो चमगादर बिच्छू स्या कीड़ा मकड़ी खरगोश सुहेल यह सहेल नहीं है सहिल का मतलब है दोस्त, ये सुहेल है, सितारा जोर, ये मस्क उज़ाद चीज़ों में है, अब अगला स्वाल ये किया गया, कि ये मस्क क्यों है, अब सुनते जाओं, आप अब स्वे नहीं अब आप समय नहीं आप फरमाया कि हाती एक जालिम लवातिस करने वाला श्क्त था, अज़त लूत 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 ये कौम में जो मर्द था ना, वो मर्द उसमें था, किसी खुश्क या गिली चीज़ को ना छोड़ता था, रीच औरत थी जो लोगों को अपनी तरफ बलाती थी, खंजीर नसारा में से था, जिनोंने दस्तर खान ये, वो सुराल माइदा ह ना, उन्होंने माइदा उतरने का स्वाल किये, जब वो नाजिल हो गया तो कुफर करने लगे, और बंदर यहूदी हैं, जिनोंने हफ़ते के दिन में ज्यास्ती की, और जरीफ, यानि बाम मचली जियाती आदमी था, जो हाजियों का माल पेड़े मुग की लड़क्डी से यानि उसके जर्म की पादाश में उसको मस करके बाम मचली मना दिया लिए, और चमगादर एक मर्थ था जो खजूर के ओपर फल चोरी करता था, और बिच्छू वो आदमी था जो अपनी जबान से किसी को सलाम नहीं करता, और दाउस यानि पानी का कीड़ा चलगोजा था, जो दोस्तों के दर्मियान चुदाई डिलवा देता था, और मकड़ी वो ओरत थी जिसमें अपने शोहर पर जादू कर दिया था, और खरगोश एक ऐसी ओरत थी, जो हैस के पाक नहीं होती थी, यानि हैस, खता मुझे तर खरगोसल भी नहीं करती थी, ऐस ही, और सुहल, यम पन से बत्ता कठा किया गरता, दसना इस्ता था, जो ये बत्ते के तोर पर वसूल किया था, अजरत, अजरत, खरगोसली, और खरगोसली, और व्रे, और जोहरा बनी फ्राईल के बादशाओं की लड़की भी, जिसके जरीए हारूत और मारूत इतना में मुक्तरा हुई है, नहीं समझें इसने कौन से अधर कर्तूत है जो हमारे में नहीं है हमारे से मुराद है कि इस उम्मत में नहीं है लेख लिया वो कैसा वाकता कि तो लोगों में नोट बिजवाया करते हैं था पीडियेफ बनाती है सुवान अल्ला वेरी गोड़ी इन्होंने कदर ही कुई नहीं है जो कदर नहीं हुई तो तरह हमने भी छोड़ी है चलो छोड़ो कैसा इसान अल्ला वी नेमतों को कुई टुकरा यह सुहाल जो है यह इसका मैंने कैक्ट करके कि यह कहा है यह जनुबी असमान का सबस्वे रोशन स्कारा जो खार इसनामी जोड़्मट रवार्ट है गैलेक्सी में अब इसके आरूस और मारूस के किसे पर इस्तलाव है और एक्तिलाफ की आउट लाइन बताज़तों फिर मैं जो मुफसरी ने लिखा वो बेहां कर गूंगा आउट लाइन यह है कि वो किपते हैं कि यह जो यह ना यह कुरान की आयात के खलाफ है यह वाकिए दूसरी बात ये है कि ये जितनी भी रोधות ग्यान की जाती है ये सारी जायव हैं कुछ मर्दूद हैं त्यायिए ने के इत्बाह निकिया जा सकता तीसरी वज़ा को कहते है जि मर्फूह दीश दीश ओ趣 नहीं है नभी करीम से मर्फूव अदीज नहीं है तो इस बुनिया पर वो इसका निकार करते है तफसीर इबन कसीर हाफिज इबन कसीर के लिखते हैं कि ये किस्सा तावाईन में से भी अक्सर लोगों ने बियान किया है जैसे मुजाहिज सिद्धी, हसन बसरी, अबुलालिया, जहरी, रभी बिन अनस, मुक्तल बिन हयान वगएरा वगएरा राहिम लाजमारी और मुक्तदमीन में और मताफरीन में मुफचरीन में अपनी तफसीरों में से नकल किया लेकिन इसका ज़्यादतर दारों मदार बनी साइल की किताबों पर है आने के जिस कदर कुरान में है तही और दुरस्त है और हकीत का हाल जो है वो अल्लादत आला कोई वाल देशित यार यह समलो किदर गया हो असामार यह गल्द काफी होगी है मैंने इसमें मेंटमेंट की वह मुझे बता है तो आफिज इने कसीर नहीं वो अभी आते हैं इस तरह तफ्सीर रात जनान वो यह कहते हैं कि हारूत और मारूत दो फरिश्ते हैं जिने बनी इसराईल की अजमाईश के लिए लग्यान ने बेगा इनके बारे में गल्द किसे बहुत मशूर है और वो सब बातल है यह खादन जो तफ्सीर खादन है उसके अवाले के लोग्यान ने बित्खा हूँ आला अज़त इमाम एमद रजाखान ले रह्मत और रह्मान ने हारूत और मारूत के वारे में जो किलाव फर्माया तो खलाता ये है कि हारूत और मारूत का वाकिया जिस तरह आवाम में मशूर है आएमा कराम इसका शबीद और सफ इंकार करें किसी तफ्सीर शफाद शरीफ और उसकी शरूहात में मौजूद है यहां तक कि इमाम आज़त खादी आयाद रहमत ल्ला ताला ले में फर्माया हारूत और मारूत के बारे में यहुदियों की किताबों और उनकी घड़ी वी बातों में से है और राजे यही है कि हारूत और मारूत दो फरिष्टे हैं जिने अल्ला ताला ने मख्लूद की आदमायश के लिए मुकरर सर्माया जो कि जादू सीखना चाहे इसे नसीयत करें कि हम तो आजमायश के लिए मुकरर हुए है तू कुफर ना करा और जो इनकी बात ना माने वो अपने पाउँ पर चल कर फुछ जहन्नम में जाए यह परिष्टे अगर इसे जादू सिखाते है तो वो फर्मा बर्दारी कर रहे हैं ना के ना फर्मानी कर रहे हैं अच्छ श्वाई फस्वाद के लुकौन सी इसमतल मलाइका जुद्सानी फतावारिज़िया किताब श्वाद पिवियान और कुरान यह उलाव रसूल सहीदी जाद की वो कहते हैं कि जौरा स्वाद फस्वाद पर शुरू से मौजूद है इसके यह रवायत अकलन बातल है और हरूत और मारूत के गुना को जो जिकर है गुना का जो जिकर है यह पुरान मुजीद की नायात के खलाव है जिन में फरिष्टों की असमत को बियान फर्माया है लात अला का इशाद सुरह तह्रीम आएस नंबर 6 सुरह का नंबर 64 ला यासून ल्लाह मा अमरहूं वयक्पलून मा युवरून यह जो फरिष्टे हैं यह अल्ला का हुकम नहीं चालते और जो इने हुकम हो वो ही करते हैं सुरह लंबिया सुरह का नंबर 21 आयात 26 यह 26 नी आयत का आखरी इसा है और 27 नी आयज़े अब पूरी है बाले बादु मुक्रमून ला यस्ड़कून हू मिल्कौले वहुम बे अमरही यामरून कि वो जो फरिश्टे हैं बल्कि बंदे हैं इस्ड़कूले बात में इसे सब्केट नहीं करते हैं और वो इसी के हुकम पर कारबन invent होते हैं यानि All right बात में सब्केट नहीं लगिए जाते और लाह की हुकम के लुगते हैं और इसके पास वाले खरिश्टे इसकी अबादा से तकबर नहीं करते और ना ठकें रात बेन इसकी पाकी बोलते हैं और सुस्थी नहीं करते हैं तो ये कहते हैं कि ये जो आयात हैं हारूत और मारूत का वाक्या जो बियान किया जाता है ये वाक्या इन आयात के खिलाब है जिसमें अल्ला ताला ने फरिश्टों की असमत बियान की हुई है अच्छा ये या आयात याद रखता है मैं अल्ला इसका जवाब गूँ या भी ले लो जवाब इसके बात ये है कि ये जितनी ही जितनी भी ये अल्ला ने सिफात बियान की है फरिष्टों की तारीफ की है ये उन फरिष्टों की है जिन में अप्वाइश नहीं है अगर ये तस्मीम कर लिया जाए कि जब हारूत और मारूत की जुमीम पर बेजा गया तो उन में इन्सान में जो ख्वाइशात हैं वो ही ख्वाइशात उन में ट्रांस्वर करके बेजा गया तो फिर वो इन आयात के एमबिट से निकल जाए यानि इन आयात को उन पे इतलाख नहीं होता अब क्या करें और कि ये कहा जाए कि लिए ऐसा नहीं हो सकता कि उनमें ख्वाइश डाल दिये तो अल्ला हर शेय करका दिर है ख्वाइश का अंसर भूझ आ ख्रिश्टों के साथ लगा दिया गया तो फिर वो निकलाए कि ये वो फरिश्टे हैं जिन में ख्वाइश का अंसर उज़ो दिलें अगलाम रसुल सहीजी साब ने को पिछने हैं उनकी इससे इंफ्लूइंस होते है उसके जिस्टिपाइग कर देते हैं यह भी होता है यह एक उपीनियन है अमारी में इससे इससे को इससे को इससे को इसराईलियों ने वज़ा किया हर चंद कि इसको काबल आखबार में रवायत किया और इन से मुतकद्दमीन की एक जमाद ने बतौर हभीत बनी इसराहिल के नकल किया है इमाम एहमत और इमाम इबन अभवान में इसको की सही में अपनी संदों के साथ और इमाम इबन अभवान में उसे मर्फूवन रवायत किया है और इसमें बहुत तवील किस्टा है और इमाम अभवर रजाग ने इसको कि सनद के साथ काबल आखबार से रवायत किया है और इसकी सनद जादा सही है इमाम हाकिम ने मुस्तदरिक में और इमाम उपने अभी हाकिम ने इसको अप्रितारी में हदरत अबन अबास, رदी ल你要ुत से रुगाई किया है तेके सही अबान में सारी सही रुखाई आते हैं उसमें ये रुखाई ए मुस्न जामत की रिवायत कर तो मैं दिखाई थी ठीक है तो दिखाई भी वहाँ से बोटी फार भी बिदावी शाफी लिखते हैं ये तिज्वान पुरान से लिया गाना लिखते हैं कि ये रिवायात यहूद से नकल की गई नहीं है और ये हो सकता है कि मतकद्दमीन की रमूज हो जिनका हल करना एहल एल पर मकफी नहीं है एक कौल ये है कि हारूत और मारूत दो आदमी थे जिनके की रेर मामूले नेक्जियों की वज़ाए से फरिश्टा कहा गया अन्वार उत तंदीन दर्सी सफ़ा च्छानी अलामा शाब अदिन उस्फ़ा जी लिखते है खादी बिदावी ने जो ये कहा कि ये रमूज मतकद्दमीन है इस से इनकी मुराद ये है कि फरिश्टा बहैसित फरिश्टा गुनाहों से मासूम है और जब इसकी हकीकत बदल दी जाए और इसको आदमी के खवात और इसकी कुवतों से मरकब कर लिया जाए तो फिर इसका गुनाह करना कुरान मुजीद की आयात के मुखालिफ नहीं है और ये भी हो सकता है कि इस पिस्से में तमसील बियान की गई हो और हारूत औ मारूत से मुराद इनसान का बदन और जोहरा से मुराद इसकी रूप बदन ने रूप को गुनाह पर उभारा और जब रूप इस पर मतनब्ब्ब हुई तो वह आसमान पर चली गई और अगर ये कहा जाए कि हारूत औ मारूत दो आदमी थे जिनको इनकी गहर मामूली इबारस की वैसे फरिस्ता कहा गया तो फिर कोई अश्काल ने ये कोई शक्स कोई डाउट नायत तुकादी जिर्द जो सफा दो सो सोला मतबुवादार दार सादर बैरूत ये तो हो कि सारी अगेंस ठीक है बहुर तो नहीं हुए हो थी है कल भी सुनादा जै अज़ भी सुनादा भी जैज़ भी सुनादा भी अब आजए हम अपनी तफ्सीर रूहय बियाञे है सफीर रूह तफ्सीर रूह बियान के जो रॉइटर है यानि हकी अर्ज करता है कि मैंने बड़ी-बड़ी किताबों का मताला किया वाव वसूफे कराम हूँ या एल शराफ सब इस बात पर मुत्विक हैं कि हारूस और मारूस का वाक्या दरूस है फिर ये बात दूर है कि तमाम लोग यहूद के गल्स नदरिया पर इत्फाक करें यानि वो जो का जा रहा रहा ना कि यहूदियों से नकल की गई यह और यहूदियों रवायत की गई है तो अपकी साब यह फर्माते हैं कि यह महाल है यह चीज़ सोचना कि इतने सारे लोग यहूदियों की रवायत पर इत्फाक करें कि दिवोटी लग रवायत पर इत्फाक करें कि यहां मेरा नजरिया इसमें यह है कि इन फरिष्टों से इस्यान का वकुम मुम्चिन है इस्यान है जिसकी फित्रत में गुनागारी है लेकिन इससे नेकी बिलतकल्ब हो जाती है यानि फित्रत में गुनागारी है मगर फिर भी यह नेकी करता है तो कहते हैं इसी तरीके से जब रिष्टों में अतात है बनियादी तोर को उनकी फित्रत अतात की है मगर उन से फिर भी बुराई का चांस रहता है और कहते हैं कि दिलीज इसकी यही आयात है सुरह अन्बिया आयत नंबर 20 के राद दिन इस्टिपाकी बोलते हैं और सुस्ती नहीं करते हैं और सुर्माया वयफालून मा युक्मरून सुरह तहरीम आयत नंबर 6 कहते हैं देखिए इसे गुना का सरदद होना मुम्किन ना होता तो इनकी मज़ क्यों की जाती है इनकी तारीफ क्यों की जाती है क्याते है तारीफ तो इस फेल पर होती है जिसका करना मुम्किन ना हो यानि एक चीज़ का वजूद है वो हो सकती है फिर ना करे तो तब तारीफ बनती है यानि एक चीज़ है कि जिसका होना ही इंपॉसिबल है अल्ला ने वो चीज़ रखी नहीं है तो फिर उसमें तारीफ की तो कोई बात ने हुई देखो ना वलायत पर जो बिलती है वो कब मिलती है वो तब मिलती है कि जब इनसान अपनी ख़ौएशात अपने नफस को दुनिया की मुहबत को अपनी ख़ौएशात को रद करके अल्ला की तरस चला जया यानि वो तुमान चीज़ें मौजूद है अगर वो चाहता तो उधर भी चला जाता है तीक है उसने उसको छोड़के अल्ला का इंतखाब गिया कि मैं अल्ला की तरह जाँगा तो अल्ला उसको अपना दोष बना ले तीक है ना मगर मतलब यह है कि उसमें चीज़ थी कि यह जा सकता हाँ मगर वो नहीं गिया इसलिए उसको वलायत मिल गी और इसलिए उसकी तारीख भी होती है कि इन लोगों को कोई खौफ नहीं होगा तो यह कहना यह गाम पता हूं रोजे मैशर सबसे पहले यह नहीं को साइट बेकर दिया अगर तुम तो साइट बेकर खड़े हो जो बाकियों से भुकता जाएगा आ जो जो तो यह है इसका मतलब कि अगर यह चीज़ ना होती कि इन से अगर यह गुना का यह गल्पी का इन से से इतिकाब मुमकिन ना होता चोई इन से तारीख है समझ एंगा नहीं बात हमज में आई बई एक बंदे कर जी आना और चोरी इन का सारा माहूल है कि ओछोरी कर सकता है फिर दो चोरी ना करे उसकी तारीख होगी ना एमांदार है तीक है मस्ट इद्री नी बात फिर आगे लिखते हैं कि शार नजूर से भी यह ही मालूम होता कि अज़त इद्रीज अले इसलाम के जबाने में जब मलाइकर कराम ने बनी आदम पर आर का एदाप किया कि यह लोग गुना अज़ादा करते हैं उने की कम फिर इनके दरजाद भी जल बिलंद उते हैं और अल्ला ने फिर्माया अगर तुम इनकी जिए रहोते हैं तुमारे अंदर भी इनकी तरह शहवाद होते हैं तुम से भी गुना सब्सक्रद होते फरिष्टों ने कहा नहीं यारब हरगीज नहीं हमसे आना ऐसा होना गैर मतवफ्टे है अल्ह टाला ने फर्माए तुम अपने से अपनी पसंद के दो फरिष्टे लो किने मैं जमीन पर लेज़ दू उन्होंने हरुत और महरुत को चुना ये दोनों तमाम फरिष्टों से ज़रा नेक और अबादत गुजारते हैं इन दोनों को बश्री खुआइश दे कर जमीन पर उतारा लिए ये रूह बियान में रिकाए पिर इन से वही कुछ सर्दाद हुआ जो इनके बारे में मशूर है और ये कोई बाइद भी नहीं वैसे फरिष्टों का जमीन पर उतना गुनाद के लिए नहीं जब तक इन में मश्ची तकादे पैदा ना किया जाए इबली इसमें शेहवत का मादा रखा गया है और इसकी जुरूरियात में भी लेकिन इसके बाएद इसका मलाइका में शुमार होता है जैसे कि बाइस का कौन है कहते हैं ना बाइस कि ये फरिष्टा साफिर इसमें निकाल दिया गया बाइस कहते हैं कि ये शेहवत इसमें इसके तरकी गी जब इसका नाव फरिष्टों में से काटा गया इसी इत्वार से जायज है कि हारूत और मारूत में जमीन पर उतारते वक्त शहवत रखी गई वो ताके इन में तर्कीव बश्रियत के मादा पाया जाए और इनके इम्तिहान लिया जाए बड़ी कॉमन सेंस की बार कि फरिश्टों ने इतराद किया था किसमें? इनसान के अब जब तक जिनको उतारा गया उनमें इनसान की खास्लिटे ना रखी जाएं और उसकी खामिये ना रखी जाएं तो मुकावला कैसे होते हैं? ठीक है ना? तो अगर इस चीज़ को सामें रखा जा तो फिर ये बाद रोल बियान की ठीक लगती है कि उनको जब जब जमीन पे वेज़ा गया तो उनमें बश्री तकाजा उड़ान के लिए ये वाद साब ठीक है तो बराबर का मैश होता ना? एक में फौाइश है एक में फौाइश ही नहीं है तो उनका मैश क्या है? बोई मैश नहीं है इनसान का रुच्बा बड़ा जा है एक वो खलीफा है लेकिन रुच्बा बड़ा इस वो इस दुजिए है कि ये खोइश के होते हुए भी खोइश को पूरा नहीं करता है उसकी मौबर में ग्रिफ्तार नहीं होता तो इसलिए आसे कि देखा जाए तो ये ठीक लिखता और फिर वो इसके हाशिया में लिखा हुआ है कि आकामल मरजान में है आ लुक्तार ने इन्सान फृरिष्टा और जिनने फार करता जाए तो उसके अगर फिर वो कि अग्रिफ्ते को इन्सान की पर या तादिल कर दे तो वो बलाकियत से खारिज हो जी रहता है याई वो फृरिष्टा फिर नहीं रहता है इसी तरह शेतान को इनसान की सुरत में तब्दिल कर दे तो वो शेतानियत से खारज हो जाएंगे तो शेतान में रहेंगे आगे ये वो अज़ती अबरीस अलबात किया है उसके बाद ये एक अबीश शरीफ है नभी करीम सल्वें शल्म में शाहत सर्माया दुनिया से डरो कसम एफ़ाद की जिसके तब्दे मेरी जान है वो हारूत और मारूत से ज़्यादा जादू करने वाली है यह आरोत और मारूत का जादू है वो कुछ भी नहीं है जो ये दुनिया की जो एक्रेक्शन है इसकी जो भुशूरती है जो ये अपनी तरफ खेंशती है इसकी जो कशिश है वो उस जादू से कहीं बढ़ कर दो माना करना उसके बाद मैंने कंसर्टिया तफिर मधरी को वो मैं सूफिया की है उसमें भी इसको यही वाकिया लिखा हुए फिर मैं चला गया तफिर इन अरभी पर अगर उसको भी देखा जाए तो वहां से ही लगता है कि वो यह जो वाक्या है यह उनकी आभी इसको दीख करा दो यह आरूत और मारूत का अब यह तो होगी न अब वापिस चलते हैं सायद तो होगे रहा है यह फान साथ मिनिट अब सर पगड़ी है तो बढ़ ठीक है छोड़ेत के पगड़ी होता है अब इस आयद को दरा वो और से देशना हल जो बात हो रही थी यह जो लवज है तत्लुच शेयतीन पढ़ना पढ़ना तफसीर अलजेलानी के मताबब यह जो शेयतीन पढ़ते हैं यह जाते को हितूर पर पढ़ते हैं जबी जदू गारा करते हैं जो कोई तूर पर करते हैं अब पढ़ान क्यों जाता है स्वार यह इसका जवाट में तफसीर में नहीं मिले रही धीज़ा पढ़ने की जुरुष क्या है अच्छा पहले तो हम बात करें ना अपने अपने दीन के एसास वो मिधाल इसके साथ तो कोई तालुप नहीं है लेकिन उसके से हमने सेंस लेनी है I'll repeat के उस मिधाल का इशेयतीन के पड़ने के कोई तालुप नहीं है बगर हमने वहाँ से उसकी सेंस लेनी है कि यह क्या है सभी बुखारी में सभी मुस्लिम में तुमाम में ये दूसरी कुछ में भी ये रवायत है कि जब रोल्डे मेशर हो जाएगा है साब के साब और वो अंबिया कराम के पास लोग जाएंगे कि हमारी शफात करो वो केंगे हम नी करवास उसके तो फिर वो पूछेंगे जगा बताओ जहां जाएंगे शफात करो है अपनी तो वो बताया जाएगा कि तुम नभी करीम सब्सक्राइब के पास जाओ वो शफात कराएंगे यह आदिस है तुम्हें पहले करवाई जी नहीं है उस नहादिस के एंड का जो हिस्सा है वो याद रखना यह नभी करीम सब्सक्राइब करें यह अल्ला से और अल्ला सुमानों ताला उनको कुछ अस्मा सिखाएगा कि यह पढ़ो और फिर दखास करो लिवाए हम्द में याद है मैं अजदी बने अरभी के उससे में प्राहरत कुछ अब इसमें पॉइंट यह है कि वो अस्मा पढ़ने के बाद दखास की जए तो नभी करीम सब्सक्राइब वो अस्मा पढ़कर और दखास करेंगे और अल्ला सुमानों ताला शफास ठीक है कि पॉइंट इस कि वो अस्मा पढ़ने पर दखास की आप सम्झेंगा आप कि उस मिसाल का शायातीन की इससे कोई तालुक नहीं है मैसे तुमें एक सेंस देना चाहरू उसके अलावा नहीं है कंडिशनल आप यह अस्मा पढ़ें और फिर दुआ करें और उन अस्मा के बगएर शवाद में तो रिजन reason यह है जो वो असमा तो Allah सुभानों टाला जाने और Allah के उपन से नभी पाफ तरने समय है reason क्या है reason यह है कि maybe यह एक गुमान है तो अकीत पर ला जाने कि Allah सुभानों टाला को वो अपने नाम बहुत अजीज है और Allah सुभानों टाला कि जब उन नामों से पुकारा जाएगा तो Allah सुभानों टाला इतना रौफ और रहीम हो जाएगा कि वो बड़े से बड़े कुना को माफ़ादा तीक है यह उसका अल्भान राजी हो जाएगा कि मुझे इस नाम से पुकारा जाएगा तीक है अब अंबिय कराम की भी अगर सारी खताप पर देखें तो अंबिय कराम ने भी अल्ला सुभानों से पुकारा अल्ला के सिफाती अस्मा से पुकारा अल्ली कराम ने जब पुकारा तीक हो तीक है उसमा से पुकारा और फिर वो इसम आदम 還有 शीजे इस बात करते हैं यह सारी इसमे आदम ने बात करता है नहीं वो अल्ला से जीज़ इस यहां दुरुत पड़ी तो इसम आदम पुकारा जाये ऐसी चीज से कि जो उसको मरगूब हो जो इसको पसंद आए तो अल्ला सुभानों ताला के केस में अल्ला की रह्मत जया वो जोश मारती ठीक है यह वह ना मत्था हूँ है अब इस सेंस को लेना अब यह अपने सेंस एक डिवलप कर ली कि जब पुकारा जाए और वो जो पुकारा जा रहा है अगर वो अल्ला को पसंद आए तो अल्ला की रह्मन जो है वो जो इसमार की ठीक है यह अला सुभाना ताला का exclusive मामला है प्लिदर होगे अस्मा नभी में आजए यह जो तुम्हे कहा गया कि स्यद्ना करीम पढ़ो तुम्हे इसकी अफादियत में नहीं मालूम इसके गोड़ करना तुम्हे समझा देगी यह पुकार है यूर कॉलिंग है जरोश यह पढ़ना एक और चीज़ है वो तुमने आखर में पढ़ लिया स्यद्ना करीम यह दरसल तुम अभी करीम को पुकार रहे हो उनके सिफ्ट के साथ जो अल्ला ने उनको अता फर्माई ठीक है तो जब आफ सिफ्ट के साथ को पुकारेंगे उनकी तुबज्ज़ होगी ठीक है और शाबज है तुम लोगों के कि तुम में से मेरा है नाइन पॉइंट नाइन नाइन परसेंट लोगों ने शुरू करके इसको छोड़ गी अब यहां सेंस ट्वेलप होगी ठीक है अब आजो श्यातीन वादी सैट यह जब कलाम पढ़ते हैं यह वो कलाम पढ़ते हैं जिससे शियतान राजी होते हैं यह अब फर्क नदर आगे कि अल्ला सुभान ओ नो ताला की साइट पे अल्ला को पुकरा जाता है उसके सिफात के साथ उसकी इसन बें आज़म के साथ तो अल्ला ताला के रह में जोश में आगती है शैतान की साइट पे ये जो शेयातीरी जो जादू पड़ते हैं ये सारा कोछ ये वो है कि जिस से शेतान जो है वो कौन सा शेतान बड़ा वाला वो राजी हो जाए अब ये बात समय में आगी आप दूसरी बात समदें वजाइफ के अंदर कहा जाता है कि 313 दफ़ा ये पड़ो हैं 11 मर्तबा ये पड़ो 1000 मर्तबा ये पड़ो 3000 मर्तबा ये पड़ो 10,000 मर्तबा ये पड़ो यही है न हर वजीफे की मुक्तित एक तादाद है अभी इस लेवल पे तुम लोग से इतना समझ लो वो से बाकी और भी चीज़े हैं लेकिन इस लेवल पे इतना समझ लो कि ये तादाद वो है जिसके बाद अल्ला सुभानव टाला मतवज्जे हो जाता अरट उसमें उस तादाद के अंदर दरसर उसकी इस्त قामत जो है पढ़ने वाले की इस्त قामत और उसकी लगन उसकी नियत उसका इخलास वो साराजाजू जोजदका है जब उस मुकाम पे वो पहुंचता है उसकी तादाद जो सेट है उसके पहुंचता है तो अल्ला सुभानों ताला मतमज़े रिए ये मैंने एक बड़ी कैलो कि ये हैड लाइन है इसके नीचे सब लाइन्स है वो बात की बात कैसे तो वहां से पता लगी वो तादाद सिना वसिना आरी है के इने लिए वो उल्मा के पास नहीं है उल्मा के पास वो ही है जो क्या बिजान हो एंगा तो वही है ठीगहा है कि yes चींहें बेखित को नही जा सकती तो वो पर ये नभी करीम झाल Monsieur शैतीन होनी सहिती उसमें जो तादाद है वो तादाद इसका सैट है कि जिसके बाद शेता है वो अर्द कर दिता है उपर कि ये काम हो जाए तो पहला का क्या फर्माना है कि मेरे हुकम के वो आद नी होता तीक है और अल्ला सुभानों ताला ने उसे कहा हुआ है कि रोजे मैशे से माफी के लवा जो मांगेगा मैं दोंगा तीक है तो वो जो इनका बड़ा साब है ना वो राजी हो के आगे और फिर वहां से जब हुकम होता है तो इनके जादू में तासीर आती है अब समझ के बात है है तो बाते समयने हागी एक कि इस नाम से पुकारना है तीक है अब ये वह तुम्हारे बाद आगा है कि पढ़ना क्या है ये अतलू पढ़ना क्या है अल्लावाले ये पढ़ते हैं और शेयातीन जो है वो वो पढ़ते हैं अब ये उधर भी अल्लागी दीवी तासीर है इधर भी अल्लागी दीवी तासीर है परक क्या है?riverक़् यह है कि अन्ला वाले अन्ला के अनला को याद करें ठीक है? ठीक है? और वो यह समझते हैं और यह इमाम रखते हैं कि जो भी ताथिर है वो अल्लाई की तरस्टे है और अल्ला सुभानों ताला के लावा कोई मौसर नहीं है कोई मौसर नहीं है अल्ला के लावा ये उनका इमान है यकीन है और ये यखीकत है और अल्ला सुभानों ताला यही चाहता है कि ये मुझे बरुसाद करें और मेरी वादानियत, हकानियत तो तफ्रीम कर दो ठीक हो गी बार जादू कुफर इसलिए है कि जो शैयतीन पड़ते हैं उनका इतिकाद इमान अल्ला पे नहीं है वो तो जो इस नाम से शेतान को पुकार रहे हैं उनका इतिकाद उस पे है तो जब आपका इतिकाद उसके अल्ला सुभानों साला से गेर अल्ला पे चला जाएगा तो ये शैयत पे चला जाएगा और अगर कोई माने ही ना अल्ला को शैयत तो वो करेगा जो अल्ला को तो मानता हो लेकिन दूसरे को भी मानता हो जो अल्ला को भी ना माने और तकिया ही शयातील पर करे वो कुफर में आ जाएगा तो जब हम इंशालों दरा जादू के वो क्याटीक पर आएंगे उसमें इसकी तफसील अल्लारे चाहते हैं दूरूर बियान करने अब बास हमें आगी क्यों पढ़ा जाता है कासगादा नहीं बताएंगे क्यों पढ़ा जाता है ठीक हो इसकी बास है क्या पढ़ा जाता है यह भी हो गया तासीर की हो है जो अल्ला ने फरमाया कि मेरे उक्न के बगार दिए वो भी कवर होगी ठीक है अब आगी हमारे उक्न के बगार जाता है Alhamdulillahi Rabbil Alameen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh